देखिए, लिखिए angular momentum, angular momentum, angular momentum visible है ना पूरी बात जो हम लिख रहे हैं। आप इस वर्ड से वाकिफ होंगे लीनियर मोमेंटम, क्योंकि इसकी मोमेंटम की जब हम बात कर रहे थे तो हमने कहा था कि जब मास को वेलोसिटी के साथ एडजस्ट कर दिया जाता है, मास इनटू वेलोसिटी, तो एक नई क्वांटिटी बनी थी, that was momentum and that was linear momentum. अब हम बात करने क्या करने जा रहे हैं, <clears throat> angular momentum. मतलब अगर हम Physics की भाषा में बात करें तो हम कहेंगे कि कोई बॉडी सर्कुलर पाथ में मूव कर रही है तो उसके लीनियर मोमेंटम का जो मोमेंट होगा, जरा सावधान वर्ड पकड़िएगा, जैसे फोर्स का मोमेंट लेते थे तो आप क्या करते थे, फोर्स मल्टीप्लाइड बाई आर, याद है ना? जब फोर्स का मोमेंट लेते थे तो आप क्या करते थे, force multiplied by R, force into product, product of force and the perpendicular distance from the axis of rotation to the line of action of force, याद है? तो हम कह रहे हैं moment of the linear momentum, मतलब हम मोमेंट किसका लेंगे, लीनियर, सॉरी सॉरी बोल गए, गलत गलत बोल गए, the moment of the angular momentum. तो लिखिएगा the angular momentum of a particle, the angular momentum of a particle rotating about an axis, rotating about an axis is defined as the moment of linear momentum, defined as the moment of linear momentum. यानी कि अगर कोई ये पार्टिकल है इस प्रकार से और ये बॉडी है, उसका कोई पार्टिकल हम ले लेंगे और इस पॉइंट के से कोई एक्सिस पास हो रही है और इसके चारों ओर एक रोटे, ये इसमें रोटेशन हो रहा है, ये रोटेट कर रही है, तो रोटेट करने का मतलब होता है कि ये किसी एक्सिस के चारों रोटेट कर रही है और ये इसका लीनियर मोमेंटम है जिसको कि हम लिखते हैं एमवी। तो हमने क्या कहा कि लीनियर मोमेंटम के मोमेंट को, मतलब जब हम angular momentum लिखेंगे, angular momentum, angular momentum को हम जे से रिप्रेजेंट करते हैं और कुछ बुक्स में एल लिखा हुआ है, तो आप जे भी लिख सकते हो और एल भी लिख सकते हो। तो जे इज इक्वल टू होता है R cross P, P is the linear momentum और आर इज द डिस्टेंस, ये डिस्टेंस आर है, ये आर है। और अगर हम देखिए जरा ध्यान, ध्यान से, ये आर वेक्टर ऐसे लिया है आपने, दो वेक्टर के बीच का जब एंगल आप लिख, नि, निकालते हो तो आप ये एंगल लेते हो, ये अगर ये थीटा है तो ये भी थीटा होगा, तो ये हो जाएगा, अगर जे का मैग्नीट्यूड लेंगे तो आएगा आर पी साइन थीटा। अगर जे का मैग्नीट्यूड ले रहे हैं, यानी कि जे पर हमने वेक्टर नहीं चढ़ाया, तो I am taking the magnitude of J. और अगर थीटा यानी आर और पी हो गया M V into sine theta, और अगर मैं ये परपेंडिकुलर डिस्टेंस ले लेता ये, ये तो ये हो जाता है आपका आर साइन थीटा, और थीटा अगर 90 डिग्री हम ले लें यहां पर तो J is equal to आएगा एम वी आर। आप इस रिजल्ट से वाकिफ रखिए, ये रिजल्ट आपका न्यूमेरिकल में आएगा। मोमेंट का जब मोमेंटम लेते हैं तो क्या करते हैं, किसी चीज का मोमेंटम लेते हैं तो उसका आर से मल्टीप्लाई करते हैं, तो हमने पी का मल्टीप्लाई आर से किया, तो ये है angular momentum. The moment of the linear momentum is called angular momentum. हो गया, ओके। थीटा मैंने 90 यहां ले लिया है, एक स्पेशल केस में थीटा 90 ले लिया, मतलब हम परपेंडिकुलर डिस्टेंस जो ले रहे हैं यहां से थीटा 90 ले लिया है, तो साइन 91 हो गया है, तो हमारा result M V, M V R आया है। तो हम यही रिजल्ट बार बार यूज करेंगे थीटा को 90 लेकर के। वेक्टर फॉर्म इसलिए बता दिया है, कभी कभी क्या करते हैं आर और पी वेक्टर फॉर्म में आ जाता है, तो आपको वेक्टर फॉर्म यूज करना पड़ता है, इसलिए हमने बताया आपको। <clears throat> नोट कर लिया। अब मैं आपको कुछ डेरिवेशन बताने जा रहा हूं, जरा सावधान हो जाइएगा। अगर थोड़ा सा हल्का सा दिमाग आप लगा लोगे तो इतना हलवा टाइप के डेरिवेशन होंगे, आप कहेंगे अरे ये तो बड़े इजी हैं। जरा सावधान ध्यान से देखिएगा, मैं आपको एक जो moment of Inertia से रिलेटेड डेरिवेशंस हैं, बहुत सारे रिलेशंस हैं, उन्हें हम बताने जा रहे हैं आपको, कैसे आप उनको डिराइव करेंगे, ठीक है, वो मैं समझाने जा रहा हूं। देखो ध्यान से, जैसे कोई बॉडी एंगुलर मोशन कर रही है, यानी वो किसी एक्सिस के चारों ओर रोटेट कर रही है। मैं एग्जांपल ले रहा हूं आपके साइकिल के पहिए से। देखो ये साइकिल के पहिए का रिम है, जरा समझने की कोशिश करिएगा। उसकी एक मैंने स्पोक्स ली, ये एक स्पोक ली। अब देखिए ध्यान से, अगर मैं मान लूं कि 10 सेकेंड, 1 सेकेंड बाद ये जो स्पोक है वो यहां आ गई है, तो जरा समझिएगा, इस स्पोक पे बहुत सारे पॉइंट्स लगा दीजिए आप, लगा दिया आपने। अगर ये पॉइंट थीटा एंगल से घूमेगा तो ये पॉइंट भी थीटा से घूमेगा, ये पॉइंट भी थीटा से घूमेगा, ये पॉइंट भी थीटा से घूमेगा, हर पॉइंट थीटा से घूमेगा। सही कह रहा हूं मैं?
यानी इस स्पोक पर जितने भी पॉइंट हैं उनका एंगुलर डिस्प्लेसमेंट सेम है। अगर मैं एंगुलर डिस्प्लेसमेंट को टाइम से डिवाइड करूं तो ओमेगा है, यानी उन सबका ओमेगा सेम है, उन सबका अल्फा सेम है, यानी उन सबकी एंगुलर चीज कांस्टेंट है। सही मैं कह रहा हूं? तो होगा क्या, जब हम किसी बॉडी को रोटेट कराएंगे, जब किसी बॉडी को किसी एक्सिस से रोटेट कराएंगे तो हम कहेंगे उस बॉडी, बॉडी की बात मैं कर रहा हूं, बॉडी बोले तो करोड़ों पार्टिकल्स उसमें हैं, उस बॉडी के सभी पार्टिकल्स का एंगुलर चीज कांस्टेंट रहेगी। लेकिन, लेकिन अगर मैं इस पार्टिकल की बात करता, बहुत सारे पार्टिकल हैं, इनका लीनियर डिस्प्लेसमेंट चेंज है। देखिए <clears throat> यानी एक्सिस से अगर आप डा-, दूरी बढ़ाते जाएंगे, चेंज करते जाएंगे, तो आपकी एंगुलर चीज कांस्टेंट रहेगी, लेकिन लीनियर चीज चेंज होती जाएगी। तो हम वहां से डेरिवेशन उठाएंगे जहां से कोई एंगुलर चीज आएगी। समझ में आ गई बात, पहली चीज। फिर हम क्या करेंगे, इसका एक पार्टिकल उठाएंगे और उस पार्टिकल का वो डेरिवेशन करेंगे जिसका प्रूफ करना है, और बाद में अन्य पार्टिकल्स को मान करके सब पार्टिकल्स के लिए ऐड कर देंगे, तो ये वैल्यू आपको मिल जाएगी। ये डेरिवेशन करने का तरीका समझ में आया हम क्या बोल रहे हैं? अब मैं एक बड़ी तरीका, हमें कहां से स्टार्ट करना है, जहां से वो पार्टिकल कोई एंगुलर चीज स्टार्ट कर रहा हो। हम कहेंगे बॉडी अल्फा एंगुलर वेलोसिटी से घूम रही है, बॉडी बोल रहा हूं मैं, उसका एक पार्टिकल है जिसका मास m1 है, वो r1 डिस्टेंस पर है, उसकी वेलोसिटी v1 है, सब कुछ अलग-अलग है, लेकिन उसका एंगुलर चीज क्या है, कांस्टेंट है। सही मैं कह रहा हूं? अब लिखिए relation between angular momentum and moment of inertia. Relation between angular momentum and moment of inertia. अभी आपको बहुत इजी तरीके से समझ में आ जाएगा कि इसको डिराइव कैसे करना है। Relation between angular momentum and moment of inertia. Angular momentum बोले तो जे और moment of Inertia बोले तो आई, इसके बीच में रिलेशन निकालने हम जा रहे हैं। जरा समझिएगा, अभी हम आपसे <clears throat> angular momentum का फार्मूला हम दे रहे थे आपको, तो हमने दिया था, अ, J is equal to P into R, यही फार्मूला मेन था ना, वेक्टर छोड़ दीजिए, वेक्टर फॉर्म में हम नहीं बात कर रहे हैं, यही तो दिया था। क्या इसमें कोई एंगुलर चीज है? एंगुलर बोले तो angular displacement theta, angular velocity alpha omega और एंगुलर एक्सेलरेशन अल्फा, इन थीटा ओमेगा अल्फा में कुछ है? नहीं है। अच्छा, P is equal to M V, अभी कोई चीज है? नहीं है। तो V is equal to R omega, अभी कोई चीज है? आप जरा सावधान, जरा आप जरा ध्यान से मेरी बात को समझिएगा। हम कहेंगे सपोज एक बॉडी है, बॉडी है, बहुत सारे पार्टिकल को जुड़ के बनी हुई है, एक बॉडी है जो किसी एक्सिस के चारों ओर अल्फा एंगुलर वेलोसिटी से चल रही है, उसका एक पार्टिकल जिसकी डिस्टेंस आर वन है, जिसका मास एम वन है, उसकी वेलोसिटी होगी v one is equal to R one omega, omega same रहेगा ना। उस पार्टिकल का मोमेंटम होगा P one is equal to M one into V one, और उस पार्टिकल का जे वन होगा P one into R one. ये एक पार्टिकल का निकल आएगा और बाद में अन्य पार्टिकल्स का निकाल के सबको ऐड कर देंगे, पूरी बॉडी का जे निकल आएगा। मेथड पकड़ में आया? अब आप क्या कहेंगे, सपोज एक बॉडी है, लिखिए let a body, let a body is rotating, let a body is rotating about an axis, about an axis with angular velocity omega. Arnav साहब हैं आप? लान साहब, आप लोग सोच रहे होंगे दो ही नाम क्यों लेते हैं, यही दो नाम उसको याद है इसलिए मैं लेता हूँ, इसे सबके नाम मैं पूछ रहा हूँ, सभी लोग ध्यान से सुनिएगा। Let a body is rotating about an axis with angular velocity omega. जब मैं कह रहा हूँ बॉडी इज रोटेटिंग तो मैं क्या कह रहा हूँ कि बॉडी में जितने भी पार्टिकल्स हैं वे सभी ओमेगा वेलोसिटी से रोटेट कर रहे हैं, क्योंकि अभी हम दिखा चुके हैं, ठीक है। अब उस बॉडी का एक पार्टिकल उठाइए, लिखिए let m one is the mass of a particle. अब एक पार्टिकल उठाया हमने, let m1 is the mass of a particle and at distance r1 from the axis of rotation, and at, at distance r1 from the axis of rotation. अब देखिए सबसे पहले हम क्या निकालेंगे उस पार्टिकल की, linear velocity, the linear velocity of the particle. मैं पार्टिकल बोल रहा हूं, उस बॉडी में लाखों पार्टिकल्स हैं, उनमें से एक पार्टिकल उठाया है। The linear velocity of particle, linear velocity of particle. मैं एक में लैंग्वेज लिख रहा हूं, अन्य में लैंग्वेज नहीं लिखूंगा। तो v1 is equal to R one omega लिखेंगे, ओमेगा वन लिखेंगे, ओमेगा लिखेंगे क्योंकि ओमेगा सबके लिए कांस्टेंट था। तो आर ये तो हो गया। अब मैं क्या निकालूंगा, P1। P1 क्या चीज है, the linear momentum, the linear momentum of the particle. फिर मैं पार्टिकल बोल रहा हूं, P1 is equal to M one into V one, और वी वन आप निकाल चुके हैं तो this will become M one into R one into omega. आप क्या निकालेंगे, angular momentum, the angular momentum of the particle. Particle बोल रहा हूं बार बार, मैं इस पर बहुत फोकस कर रहा हूं। The angular momentum of particle, J one is equal to होता है P one into R one. मैं वेक्टर नहीं लिख रहा हूं इसलिए मैं आर वन क्रॉस नहीं लिख रहा हूं, मैं इसका स्केलर वैल्यू लिख रहा हूं। तो पी वन बोले तो M one R one into omega into R one, तो ये हो जाएगा M one R one square omega. समझ में आई बात? इसी प्रकार से अन्य पार्टिकल्स के मास आप क्या मानेंगे, M two, M three and so on. उनकी डिस्टेंस क्या मानेंगे, R two, R three and so on. पहले नोट करिए यहां तक, फिर हम बात करते हैं। एक की लैंग्वेज पकड़ लीजिएगा, सब डेरिवेशन आपको लगेंगे अरे तो हलवा है, ऐसे ही आपको मिलेगा, लेकिन एक डेरिवेशन पकड़ना पड़ेगा आपको, मेथड। नोट कर लिया? अच्छा, अब आप क्या मानेंगे कि सपोज अदर पार्टिकल्स हैं जिनके mass M two, M three, M four हैं। लिखिए let other particles of masses M two, M three and so on, dot dash कर दीजिएगा। Other particles of masses M two, M three and so on at distances R two, R three and so on, R two, R three and so on. Then देखो जब उस पार्टिकल का जे टू निकालेंगे तो क्या निकलेगा, M two R two square omega. जब अगले का जे थ्री निकालेंगे क्या निकलेगा, M three R three square omega and so on. अन्य पार्टिकल्स का निकल आया, जितने भी करोड़ों पार्टिकल हैं कि करोड़ों वाले लिखे हम नहीं लिखेंगे। तो जब निकालेंगे the angular momentum, angular momentum of body, मैंने बॉडी बात की है, यानी जो करोड़ों पार्टिकल उनको मिला दिया, तो हम क्या करें, इन सभी वैल्यूज को प्लस कर दीजिए, यानी कि क्या आएगा, M one R one square omega plus M two R two square omega plus one. यहां से ओमेगा कॉमन ले लीजिए, तो जब ओमेगा कॉमन लेंगे तो आएगा ये M one R one square plus M two R two square plus one, बाहर ओमेगा, ये आएगा सिग्मा, हाँ चल पहुंच रहा हूं भाई साहब, एक मिनट एक मिनट भाई, बहुत जल्दबाजी ना करिए, मैं वहीं पहुंच रहा हूं ना, एकदम से थोड़े आप लिख दोगे, आप हर स्टेप शो करेंगे ना वहां पर, मैं वहीं पहुंचा हूं। ये पहचानते हैं आप, ये आपका आई ओमेगा हो गया, तो ये रिलेशन समझ में आया, पकड़ में आया कहां से स्टार्ट करना था। हमने अपने फाइनल रिजल्ट से स्टार्ट किया कि मैं, मुझे ये रिजल्ट चाहिए तो मैं इस रास्ते से जाऊंगा तो यहां पहुंच जाऊंगा। समझ में आई बात? नोट करिए। ये एम आई आर आई नहीं लिखते जानबूझ करके कि थोड़ा सा बहुत हौच पौच हो जाएगा, अदरवाइज ठीक है, ये लैंग्वेज सही है। नोट कर लिया? अब देखो जरा ध्यान से, सभी ने नोट कर लिया ना? अब देखो ध्यान से, जब भी आपको कोई रिलेशन दिया होगा वहां आपसे कहेंगे give the definition of moment of Inertia. देखिए definition of moment of Inertia कैसे देनी है, अब आप आई बराबर जो पहले वाली डेफिनेशन वो नहीं देंगे। अगर आप अपने फादर के साथ जा रही हैं और आपसे कहा जाए आप कौन, तो आप कहेंगे ये मेरे पापा, मैं इनकी बेटी। आप अपने मामा के साथ जा रहे हैं, ये मेरे मामा, मैं इनकी भांजी। आप ये नहीं कि मैं, ये मेरे मामा, मैं उनकी बेटी। जिसके साथ हैं आप अपना रिलेशन उसके साथ बताएंगे। यानी अगर जे आई के साथ है तो आई का रिलेशन जे के साथ निकालना पड़ेगा। अब देखिए, if omega is equal to one मान लें तो I is equal to J हो जाएगा। तो अगर हमसे कहें कि एक्चुअली moment of Inertia होता क्या है, तो आप कहेंगे किसी एक्सिस के चारों ओर यूनिट एंगुलर वेलोसिटी से घूमते हुए पार्टिकल का जो angular momentum होता है वही moment of Inertia होता है। यानी moment of Inertia is what? It is the angular momentum of the body rotating about an axis with unit angular velocity. समझ में आई बात? तो नीचे लिख लो 10, एक डेफिनेशन लिखो 10, the moment of Inertia is the angular momentum of a body. Body बोल रहा हूं मैं, पार्टिकल नहीं बोल रहा हूं, ध्यान रखिएगा। Moment of Inertia of a body about an axis is equal to the angular momentum of the body rotating with a unit angular velocity.
कैसा लगा प्रूफ ये? अपनी भाषा में लिखिए। आई क्या चीज है? जे के इक्वल है ना, तो हम क्या बोल, जे के इक्वल है ना, तो क्या हम कहेंगे कि moment of inertia is equal to the angular momentum of the body. कैसी बॉडी? जो यूनिट एंगुलर वेलोसिटी से रोटेट कर रही है, यही तो हमने बोला। तो लिखिए the moment of inertia of a body about an axis is equal to the angular momentum of the body rotating with unit angular velocity. समझ में आई बात? अब इसका शॉर्ट तरीका मैं बता देता हूं, वो भी तरीका आप एडॉप्ट कर सकते हैं। जरा सावधान, नोट कर लिया इसको ना। हमने एक पार्टिकल जो पहला वाला माना था कितने मास का माना था? पार्टिकल पहला वाला कितने मास का माना था? M one. आप कहेंगे सपोज पार्टिकल एम मास का है और डिस्टेंस कितनी है उसकी? आर, और वो ओमेगा वेलोसिटी से रोटेट कर रहा था, ठीक है। तो आप जे तक जब पहुंचोगे तो जे में आएगा एम आर स्क्वायर ओमेगा, यही तो आएगा जे वन, ये तो निकलेगा। और जब पूरी बॉडी के लिए जे लगाओगे तो आप उसमें सिग्मा लगा दीजिएगा डायरेक्ट, और ये आई लिख दीजिएगा, तो J is equal to I omega direct आ जाएगा। समझ में आई बात नहीं आई? छोटा सा जो पार्टिकल है उसका मास स्मॉल एम मान लीजिए और पूरी बॉडी के लिए सिग्मा लगा दीजिए, डायरेक्ट आप कर सकते हैं उसको। समझ में आया? अब लिखिए relationbetweenTorqueAndMomentOfInertia, relationbetweenTorqueAndMomentOfInertia। अब मैं इसको फिर आपको समझाने की कोशिश करता हूं कि कहां से स्टार्ट करना है। हमने कहा जहां से कोई एंगुलर चीज स्टार्ट हो जाए, क्यों? क्योंकि एंगुलर चीज पूरी बॉडी के हर पार्टिकल के लिए कांस्टेंट रहता है। अभी हमने बताया है आपको, आपको torque बोले तो टाउ और moment of inertia बोले तो आई, इसमें रिलेशन निकालने जा रहा हूं, जरा सावधान। हमने टाउ का फॉर्मूला पढ़ा है F into R, simple definition सही मैं कह रहा हूं। अरे मोमेंट ऑफ द फोर्स को तो torque कहते हैं। अच्छा, F is equal to M A होता है, ये भी हमने पढ़ा है, और A is equal to R alpha होता है, और अल्फा होता है एंगुलर एक्सेलरेशन। और एंगुलर चीज हमने कहा हर पार्टिकल के लिए कांस्टेंट है। तो आप कहां से स्टार्ट करेंगे कि सपोज एक बॉडी है जो अल्फा एंगुलर एक्सेलरेशन से रोटेट हो रही है, अल्फा बॉडी बोला हमने, उसका एक पार्टिकल है, उसका मास एम वन है, उसकी डिस्टेंस आर वन है, उसका ए वन निकालेंगे आर वन अल्फा, उसका एफ वन निकालेंगे, उसका टाउ वन निकालेंगे और पूरी बॉडी का निकाल के प्लस कर देंगे, हमारा टाउ निकल आएगा। तरीका समझ में आया?
अब मैं वन नहीं मान रहा हूँ, किसी दूसरे तरीके से लिखा रहा हूँ। लिखिए, कहाँ से स्टार्ट करेंगे? अल्फा से स्टार्ट करेंगे, ध्यान रखिएगा। लिखिए, let a body is rotating. सभी को समझ में आ रही बात? इसका रूट कहाँ से है, जड़ कहाँ से निकालनी है? डायरेक्ट नहीं आप ऊपर चढ़ जाएँगे, आप जड़ देखिएगा कहाँ से हम स्टार्ट कर रहे हैं। हम फाइनल रिजल्ट से स्टार्ट करेंगे। मेरी रिक्वायरमेंट क्या है? मेरी रिक्वायरमेंट टाउ थी, स्टार्ट यहाँ से करना है। लिखिए, let a body is rotating, let a body is rotating about an axis, about an axis with angular acceleration alpha, with angular acceleration alpha. ठीक है, अब मैं क्या करूँगा, उसका एक पार्टिकल उठाता हूँ, मैं m1 नहीं मान रहा हूँ, स्मॉल m मान रहा हूँ। देखिए, let a particle of mass small m, let a particle of the body, let a particle of the body of mass small m and at a distance small r from the axis, particle बोल रहा हूँ, of mass small m and at distance r from the axis of rotation. तो क्या लिखेंगे? द, सबसे पहले क्या लिखेंगे? ये क्या चीज है? एक्सेलरेशन। कौन सा एक्सेलरेशन है ये? दोनों है एक्सेलरेशन। ये कौन सा एक्सेलरेशन, ये कौन सा है? ये लीनियर है और ये एंगुलर है। यानी कि जो स्पोक्स आपकी चल रही थी, जो इधर चल रही थी, ये, ये लीनियर वाला था, और जो एंगल से रोटेट कर रहे थे वो एंगुलर वाली थी। ठीक है, तो the linear acceleration, linear acceleration of the particle A one मान लेता हूँ मैं जानबूझ के, तो आर अल्फा, फिर the force acting on the particle, the force acting on the particle F one is equal to M one, हमने एम माना है, एम ए वन, यानी एम ए वन बोले तो R alpha, the torque acting on the particle, the torque acting on the particle. Particle word को पकड़िएगा, हम पार्टिकल के बारे में बात कर रहे हैं, हम पूरी बॉडी के बारे में बात नहीं कर रहे हैं। तो tau one is tau one is equal to F one into R one, F one बोले तो M one R one alpha into R one is equal to M, M हमने लिखा है और आर लिखा है, और ए आर ही लिखेंगे हम बार बार, तो आएगा एम आर स्क्वायर अल्फा। ये torque किसका निकला है?
उस पार्टिकल का निकला है। अब हम निकालेंगे torque पूरी बॉडी का, तो एम टू एम थ्री मानने की जरूरत नहीं है, सिग्मा लगा दो। So now the torque acting, torque acting on the body tau is equal to sigma M R square alpha. Alpha पे सिग्मा लगेगा नहीं क्योंकि अल्फा तो पूरी बॉडी के लिए कांस्टेंट है, तो मैंने सिग्मा एम आर स्क्वायर अलग कर दिया और अल्फा अलग कर दिया। आपको पहचान में आ गया होगा ये टाउ बराबर आई अल्फा होता है। समझ में आई बात नहीं आई? हाँ, मैं लिटिल नहीं पूरा मूव कर जाता हूं। आप एम वन वाले मेथड से भी लगा सकते हैं जो पहला वाला हमने बताया था। मैंने दो तरीके इसलिए बता दिए कि आप चाहते हैं, ठीक है, जरा समझिएगा। अब ये आई हमारे ताऊ के साथ आ गए, ये ताऊ नहीं है टाउ है, मैं ऐसे बोल रहा हूं। तो आई की डेफिनेशन किसके टर्म में आएगी? टाउ के टर्म में आएगी। तो देखिए अगर यहां पर आई की वैल्यू हम निकालें तो आई आएगा टाउ अपान अल्फा, यानी अगर अल्फा वन मान लें तो I is equal to tau हो जाएगा। क्या डेफिनेशन अपनी लैंग्वेज में लिख लेंगे आप कि moment of inertia is the torque acting on the body rotating about an axis with unit angular acceleration. लिख लेंगे ना, नोट डाउन।